आज हम एक मेडिसिन के बारे में पढ़ रहे हैं, जिसका नाम है पिप्पाली रसायन। एक ऐसा रसायन है जो आप इसका सेवन करते हैं तो केवल एक डिजीज़ नहीं, कई सारे डिजीज़ ठीक हो जाती है इससे। यानी कई सारी बीमारियों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। एक हेल्दी पर्सन भी इसका इस्तेमाल कर सकता है और यह एक डिजीज़ से जो परेशान कोई पर्सन है, वो भी इसका इस्तेमाल कर सकता है। हम देखते हैं इसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ किया जा सकता है और किस किस बीमारी में इसका इस्तेमाल होता है। देखिए, इसका इस्तेमाल कास में होता है। कास मीन्स खांसी, क्षय यानी कि टीबी, शोष यानी कि वही आ, क्या बोलेंगे, टीबी इसको बोलते हैं। श्वास यानी कि दमे की बीमारी, सांस की बीमारी, यानी कि गले के और छाती के बीमारी किसी भी तरीके का हो, चाहे छाती में होने वाला बीमारी हो, गले में होने वाला बीमारी हो, इन सभी को, खांसी हो, ये भी गले की बीमारी है, क्षय है यानी टीबी है, ये कहीं ना कहीं सबसे पहले फेफड़े में होती है, उसकी है। शोष इसी का मतलब टीबी है। श्वास यानी कि दम दम का फूलना या क्या बोलेंगे इसको, सांस लेने में जो परेशानी होती है वो, हिक्का यानी कि हिचकी, गले के रोग, इन सभी चीज़ों में पिप्पाली रसायन का बहुत ज़्यादा उपयोग होती है। यानी कि सांस से जुड़ा हुआ, छाती से जुड़ा हुआ, रेस्पिरेटरी सिस्टम से जुड़ा हुआ किसी भी तरीके की डिजीज़ आपको होता है, उन सब में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अर्श, अर्श का मतलब होता है पाइल्स, आप पाइल्स में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्रहणी रोग, ग्रहणी रोग का मतलब होता है पेट का रोग, यानी पेट की अगर कोई परेशानी आती है उसमें भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। पांडु रोग, that means anaemia, अगर किसी को अनीमिया हो जाता है, खून की कमी है, उसमें भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। विषम ज्वर यानी एक ऐसा बुखार जो कुछ आने और जाने का कुछ उसका पैटर्न नहीं है, कभी भी आता है, कभी भी जाता है, कभी भी तेज हो जाता है, कभी भी कम हो जाता है, दो दिन पे आता है, एक दिन पे आता है, इस तरीके का बुखार हो उसको विषम ज्वर यानी जो ठीक ही ना होता हो, ऐसे जो ऐसे बुखार को हम बोलते हैं विषम ज्वर, उसमें पिप्पाली रसायन का काफ़ी ज़्यादा यूज है। स्वर भेद में यानी जिसका गला ख़राब हो गया हो, गला ठीक नहीं रहता हो, वहाँ इस्तेमाल कर सकते हो। पीनस, जिसका नाक बहता हो, जैसे कि किसी को राइनाइटिस हो जाती है, नाक बहता रहता है, इन्फेक्शन रहता है, एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं, उन सब में काम करता है। शोथ कहीं सूजन हो और गुल्म यानी पेट के अंदर गैस के गोले बनते हो, गैस के फवारे बनते हो। तो मेनली ये पेट को तो ठीक करता ही करता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो इसका फोकस होता है ये उन बीमारियों को ठीक करता है जो रेस्पिरेटरी सिस्टम से जुड़े हुए होते हैं, यानी कि सांस की बीमारी और उससे जुड़ा हुआ जो ऑर्गन है उन सभी बीमारियों को ये ठीक करता है। यानी कि चेस्ट, गला, इसके अंदर किसी भी तरीके की कोई परेशानी होती है, कोई बीमारी होती है, नाक हो, गले का हो या फेफड़े का हो, उन सभी चीज़ों को ये दूर करता है। अगर आप इसका इस्तेमाल करना चाहें तो लेने से पहले या तो दवाई लेने से पहले, खाना खाने से पहले दवाई ले ले या खाना खाने के बाद ले, बीच में ना ले। और नहीं तो दूसरा तरीका है ये भी है कि आप कुछ खाने से पहले भी ले सकते हैं और कुछ खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं। लेकिन जब दवाई आप लें तो आप दूध का सेवन ज़रूर करें, यानी दूध के साथ आपको लेना है, ठीक है। इसमें आपको पानी के साथ लेना नहीं चाहिए, आपको दूध के साथ इस दवाई को यूज़ करना चाहिए। अगले वीडियो में किसी और मेडिसिन के साथ मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए शुक्रिया।